इसका रिफ्लेक्शन यहाँ पड़ता ही है, परंतु ये टेम्पररी फेज है।
एक और मुद्दा जो इस चुनाव में कर्नाटका से होते हुए हमारे पास आ गया है वो है हिजाब का मुद्दा। क्या आप मानते हैं कि मुस्लिम मुसलमान औरतों लड़कियों के लिए ये हिजाब का मुद्दा जायज़ मुद्दा है? क्या रिलीजियस राइट्स जो हैं वो इंस्टीट्यूशंस में, मतलब स्कूल्स में, इंस्टीट्यूशंस में इनका एक प्राथमिकता होनी चाहिए, वो ओवरराइट कर सकती हैं स्कूल?
देखिए, मेरा व्यक्तिगत मानना है
जी,
कि स्कूल के ड्रेस कोड को सभी धर्म के लोगों ने अपनाना चाहिए। और मामला अब कोर्ट में है, कोर्ट ने अभी स्टे दिया है, कोर्ट सुनवाई कर रही है, अदालत का जो फैसला है वो सबने मानना चाहिए। देश को अल्टीमेटली संविधान के आधार पर चलाना चाहते हैं या विम्स के आधार पर चलाना, वो तय करना पड़ेगा। मेरी व्यक्तिगत मान्यता तब तक ही रहती है जब अदालत फैसला नहीं करती। एक बार अदालत फैसला करती है तो फिर मुझे भी इसको स्वीकार करना चाहिए, सबने इसको स्वीकार। परंतु मैं व्यक्तिगत रूप से मानता हूं कि स्कूल के ड्रेस कोड और स्कूल के यूनिफॉर्म के हिसाब से ही सभी बच्चों ने वहां पढ़ाई लिखाई ऊपर रखना।
उसको धर्म से ऊपर रखना चाहिए। मगर एक चीज़ और है कि आपको क्या इसमें कोई साजिश दिखाई देती है? कैंपस फ्रंट ऑफ India के लोग इस पे सक्रिय हैं कोई?
देखिए, ढेर सारे लोग सक्रिय हैं, मगर मैं इतना बताता हूं कि इनकी मंशा सफल नहीं होगी।
जी,
कोर्ट का जजमेंट आने के बाद देश की जनता इसको स्वीकार करेगी।
थोड़ी सी बात यूपी की राजनीति की और करना चाहूँगा। आपने जब शुरुआत की कैंपेन में यूपी यूपी के पहले तीन चरणों के पहले जब आप मैदान में आए तो आपने जयंत चौधरी की तरफ जो है बहुत डोरे डाले, दाने डाले और कहा कि वो आदमी तो अच्छे हैं मगर गलत गलत पार्टी में है, गलत गलत गठबंधन में है। क्या आज भी आप ये बात कहेंगे?
आपके पास कोई रिकॉर्डिंग है इसकी?
अच्छा, मैंने तो ये, आपने ये नहीं कहा तो आपने क्या कहा फिर?
मैंने ऐसा भी नहीं कहा, मैंने नहीं कहा।
जी
हवा में से बातें मीडिया ने नहीं उठानी चाहिए, इतना ही।
जी,
अब जज पैक हो गया है चुनाव, भारतीय जनता पार्टी पूर्ण बहुमत से जीतने जा रही है। मैंने इतना ही कहा था, वो गलत जगह पे चले गए।
गलत जगह। पोस्ट पोल अलायंस का कोई उनसे नहीं, मैं अभी पूछ रहा हूं कि कुछ रास्ते खुले हुए हैं।
मैंने ऐसी कोई बात कभी नहीं कही ना। क्वेश्चन डज नॉट अराइज. हम बहुत बड़े मार्जिन के साथ, प्रचंड बहुमत के साथ सरकार बनाने जाए। पोस्ट पोल अलायंस किस चीज के लिए? हमारा प्री पोल अलायंस है दो पार्टियों के साथ, और हमारी परंपरा है कि हम बहुमत स्वतंत्र रूप से भी पाते हैं तो एनडीए के साथ ही हमारी सरकार में होते हैं और हमें किसी की जरूरत ही नहीं पड़ने वाली।
जी,
हम पूर्ण बहुमत के साथ, प्रचंड बहुमत के साथ जीतने वाले हैं।
कुछ लोग जो आपको छोड़कर गए, तीन मंत्री और कुछ एमएलए, उन लोगों ने इस चुनाव को दूसरा कलर देने की कोशिश की। उन्होंने कहा ये चुनाव 80-20 नहीं, पचासी फीसदी वर्सेस पंद्रह फीसदी का है, बैकवर्ड वर्सेस फॉरवर्ड।
देखिए, मैं ये चुनाव में 100% मतदाताओं का महत्व है।
जी।
परंतु मैं मानता हूं कि जो छवि बनाई जा रही थी कि पिछड़ा समाज में बिखराव है, मैं तीन चरण में घूमकर आ रहा हूं। मैं बताता हूं, मोदी जी की गरीब कल्याण योजनाओं ने ये पुनाव, चुनाव का पूरा चित्र बदल दिया है।
तो आप कह रहे हैं लॉ एंड ऑर्डर के अलावा ये बहुत बड़ा मुद्दा रहा है इस चुनाव।
दोनों मुद्दे बड़े, दोनों ब-, हमारे लाभार्थियों का जो स्केल है वो चुनाव को बदलने के लिए बहुत महत्वपूर्ण है और स्पष्ट दिखाई पड़ता है।
लाभार्थी आपके जी,
सत्तर साल तक मेरे घर में किसी ने कोई सुविधा नहीं बढ़ाई, मोदी जी ने पांच लाख का कार्ड भी दे दिया, जिससे पांच लाख तक का सारा खर्चा मेरे, अ, हेल्थ का बिल आज भारत सरकार चुका रही है। ये बहुत बड़ी बात है भाई,
तो आप कह रहे हैं कि चुनाव धर्म और जात से ऊपर उठ सकता है इस बार,
उठा हुआ ही है।
तो फिर धर्म और जात की इतनी बात क्यों हो रही है? हर, हर भाषण में धर्म और हर बात।
देखिए, एक ट्रेडिशन पड़ी थी कांग्रेस के जमाने से, सपा बसपा ने उसको और गहराया, कुछ बार सफल भी हुए थे पास्ट में, मगर अब मुझे लगता है धीरे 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 ये कम होता जा रहा है।
जी, अगर थोड़ा सा आंकड़ों पे एक नज़र डालें तो आप जब पिछले चुनाव में चालीस प्रतिशत से ज़्यादा वोट आपको मिले थे, बाकी बीएसपी और एसपी को कुछ बाईस के आसपास दोनों को वोट, दोनों को वोट शेयर था। अगर इस बार अगर आप देखें तो मुसलमान का ऐसा लगता है कि बायपोलर कॉन्टेस्ट है, दो ही मतलब मुसलमान कंसोलिडेट होगा समाजवादी पार्टी के साथ, साथ में उनके संग यादव भी हैं, कुछ और जातियां भी जुड़ रही हैं जैसे राजभर हो गए, जाट भी शायद थोड़ा बहुत इधर उधर छिटक सकते हैं। तो अगर आप इस पूरे समीकरण को देखें तो कुछ कुछ चित्र बदलता हुआ दिखाई देता है।
देखिए, आप, मैं तो मानता हूं हर चुनाव अलग होता है, हर चुनाव के डायनेमिक्स और, अ, इसकी गिनतियां भी अलग होती है, परंतु आप जो कह रहे हैं तो मैं इससे बाद वाले एक चुनाव में कह रहा हूं आपको। आप सत्रह का चुनाव दे, मैं उन्नीस का चुनाव में तीनों पार्टियां, चारों पार्टियां साथ में थी, क्या हुआ? हम पैंसठ सीट जीत कर आ गए
जी।
और दो सौ सतासी असेंबली में हमारा विजय हुआ।
जी।
मैं पैंसठ लोकसभा कह रहा हूं, उसको अगर असेंबली के सांचे में ढाल देते तो दो सौ सतासी असेंबलियों में विजय हुआ। आप अगर सत्रह का उदाहरण देते हैं तो सत्रह में तो दो ही पार्टियां थी, कांग्रेस और सपा। उन्नीस में सपा, बसपा, कांग्रेस और आरएलडी चारों इकट्ठा हुए थे।
जी।
हम दो सौ सतासी असेंबली सीटों पर जीते थे, पैंसठ लोकसभा जीते थे। पॉलिटिक्स ऐसे नहीं चलती, वन प्लस वन टू नहीं होता, कई बार इलेवन भी हो जाता है।
जी, पर कहते हैं कि जो स्टेट का इलेक्शन अलग तरीके से लड़ा जाता है, सेंटर का, इस तरीके से आप जातियों को जोड़कर स्टेट का नंबर नहीं निकाल सकते हैं।
नहीं, देखिए, दो हज़ार चौदह, सत्रह, उन्नीस उत्तर प्रदेश की जनता ने एक ही रास्ते पर नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व का थप्पा लगाने का काम करा है और मुझे पूरा भरोसा है कि बाईस में भी मोदी जी के नेतृत्व में हम प्रचंड बहुमत के साथ जुड़कर आएंगे और इसके साथ मोदी जी के साथ साथ इस बार योगी जी ने जो काम किया है वो भी हमारी बड़ी पूंजी बनी हुई।
मायावती को आप किस तरीके से देखते हैं? बीएसपी को इस चुनाव में आप कैसे देखते हैं? ज्यादा सुनाई नहीं पड़ रही है, ज्यादा हाई प्रोफाइल कैंपेन नहीं है
परिणाम देखिएगा, बीएसपी ने अपनी रिलेवेंसी बनाई हुई है,
बनाई हुई है। आप कह रहे हैं कि वोट आएंगे और सीट्स भी आएंगी,
मैं मानता हूं वोट आएंगे, सीट्स में कितना कन्वर्ट होगा वो मालूम नहीं, मगर वोट जरूर आएंगे।
तो जाटव वोट जो उनका जो वोट बैंक है वो नहीं खसकेगा, वो उनके साथ रहेगा। और कोई वोट, कोई वोट बैंक भी जुड़ेगा?
मुसलमान भी काफी बड़ी मात्रा में जुड़ रहे हैं,
मुसलमान बीएसपी को भी काफी बड़ी मात्रा पे वोट देंगे, काफी सीटों पे, तो उससे जो है उसका फायदा आपको मिलेगा क्योंकि एसपी और बीएसपी।
काफी सीटों, काफी सीटों। देखिए, फायदा नुकसान ऐसे नहीं होता है, वो सीट पर सीट स्पेसिफिक होता है, इस प्रकार का आकलन नहीं लग सकता पॉलिटिक्स में।
जी जी जी।
परंतु बीएसपी की रिलेवेंसी खत्म हुई है वो बात ठीक नहीं है।
पर मायावती और बीजेपी का कोई गठबंधन होने का कोई पॉसिबिलिटी, कोई आगे जाकर कोई तालमेल, कोई तालमेल
गठबंधन की जरूरत, अरे यार राहुल भाई आप समझते नहीं, गठबंधन की जरूरत ही नहीं है। हम प्रचंड बहुमत से स्वयं ही सरकार बनाने जा रहे हैं।
आप बना रहे हैं? जी
समर्थन तो बाद में अच्छा काम करने में सबका चाहिए, सपा का भी चाहिए, ओपोजिशन का रचनात्मक समर्थन तो चाहिए ही चाहिए, परंतु सरकार बनाने के लिए किसी की जरूरत नहीं पड़ेगी।
जी।
भारतीय जनता पार्टी अकेले बहुमत प्राप्त करेंगी। हमारे पास जो दल है, दो दल है, वो भी अच्छी सीटें प्राप्त करेंगे। हम पर्याप्त सीटें जीत।
नॉन, आपको लगता है इस बार लड़ाई बैकवर्ड वोट्स की है? नॉन जाटव बैकवर्ड वोट्स की लड़ाई सबसे ज्यादा है, सब लोग, सब लोग उस वोट बैंक की तरफ।
देखिए, उत्तर प्रदेश में तीन वर्ग हैं।
जी।
एक गरीब कल्याण की हमारी योजनाओं ने सबसे गरीब व्यक्ति को भाजपा के साथ जोड़ा है। जो मध्यम वर्गीय लोग थे वो कानून और व्यवस्था और सुख चैन की जिंदगी के कारण भाजपा के साथ जुड़े हैं। और जिनको एक अच्छा खासा, जिन्होंने जीवन में सफलता प्राप्त की है, आर्थिक स्थिति भी अच्छी है, ये सारा वर्ग उत्तर प्रदेश के विकास और इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट जो हो रहा है इसके कारण हमारे साथ। मैं किसानों की पहले एक बात बात कर लूं, लगभग छियासी लाख किसानों का हमने ऋण माफी किया था और पैंतीस हजार करोड़ का ऋण माफ किया था। लगभग आप 435 लाख मैट्रिक टन खाद्यान्न हमने खरीदा है, किसानों से खरीदा है, और अस्सी हजार करोड़ का भुगतान डायरेक्ट उसके बैंक अकाउंट में किया है। दो करोड़ चौरासी लाख किसानों को प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि सीधी इनके बैंक अकाउंट में जाती है, हर साल छह हजार रुपया, और बत्तीस हजार पांच सौ करोड़ रुपया आज तक मोदी जी ट्रांसफर कर चुके हैं। प्रधानमंत्री किसान फसल बीमा योजना के तहत पच्चीस लाख साठ हजार किसानों को लगभग बाईस सौ करोड़ रुपया का भुगतान हो गया है और लगभग लगभग चार लाख बहत्तर हजार करोड़ रुपया फसली ऋण जो शॉर्ट टर्म होता है, हर फसल के लिए होता है, उसको हमने पहुंचाया है।
जी।
लगभग दो करोड़ किसानों को किसान क्रेडिट कार्ड पहुंचाया है। और आज इसका परिवर्तन क्या हुआ देखिए, यूपी गन्ना, चीनी, गेहूं, आलू, हरी मटर, आम, आंवला और दूध, ये सब में देश में नंबर वन बना है, जो पांच साल पहले किसी भी चीज में नहीं था। अब अखिलेश जी कह रहे हैं कि मुद्दों से भटक रहे, भैया हम तो नहीं भटक रहे, आप इसका जवाब दो। आपके समय में गन्ने का प्रदेश होने के बावजूद भी क्यों नंबर वन नहीं थे? दूध का उत्पादन इतना ठेठ पानी होने के बावजूद भी क्यों नंबर वन नहीं थे? गेहूं में क्यों नंबर वन नहीं थे, आप बताओ? क्योंकि आपने परफॉर्म नहीं किया। और हमने ढेर सारा गेहूं, दलहन, चावल सब चीज में उत्पादन को बढ़ाया है और बहुत बड़ा भुगतान भी किसानों को किया।
फार्मर एजिटेशन के वजह।